सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को भी ज़रूर दबाएं। हेलो, नमस्कार, मैं हूं अमित दीक्षित, आप देख रहे हैं AD Education. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं N I O S D El Ed second exam की डेट्स के बारे में, यानी कि दूसरी परीक्षाएं जो आयोजित की जानी है उसकी तारीखें स्वयं N I O S के चेयरमैन ने एक इंटरव्यू में यहाँ पर बताई हैं, उन्हें हम जानेंगे यहाँ पर। तो इसको हम शेयर करेंगे। एक जाने माने न्यूज़पेपर को उन्होंने इंटरव्यू दिया है और उसमें ये न्यूज़ यहाँ पर प्रकाशित हुई है। यहाँ की इससे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर इस एक वीडियो जो शेयर किया गया था फर्स्ट सेमेस्टर की डेट के बारे में, वो अगर आपने देखा नहीं है तो वो भी देख लीजिएगा, नहीं तो आपको इस वीडियो में उसकी जानकारी साथ साथ में मिल जाएगी। वहाँ फर्स्ट सेमेस्टर की यानी कि जो पाँच सौ एक, पाँच सौ दो, पाँच सौ तीन की जो परीक्षाएं हैं जिन्होंने नहीं दी हैं या जो रिजल्ट आने के बाद उसमें फेल हो जाते हैं, तो उनके लिए क्या तारीखें रहेंगी परीक्षाओं के लिए, वो यहाँ पर बताई गई थी। तो वो वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, अगर वो देखना चाहते हैं तो देखिए, वरना इस वीडियो में आपको साथ साथ में जानकारी कुछ मिल जाएगी, वो भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो देखिए, यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर कर रहा हूँ मैं, वो है प्रिंट मीडिया में आए हुए, यानी कि न्यूज़पेपर में यहाँ पर वो जानकारी आई है। इससे पहले जो पहले वीडियो में जो जानकारी शेयर की गई थी वो वेबसाइट के माध्यम से की गई थी, यहाँ न्यूज़पेपर में जो प्रिंट आया है इसका वो हम देख रहे हैं। यहाँ आप देख सकते हैं, ये स्क्रीन पर आपको एक न्यूज़पेपर की कटिंग दिखाई दे रही होगी। ये जाना माना न्यूज़पेपर है जागरण और दैनिक जागरण, और इसकी वेबसाइट की इन्फॉर्मेशन हम पहले शेयर कर चुके हैं। यहाँ ये इन्फॉर्मेशन जो प्रिंट मीडिया में आई है, पेपर में आ गई है। तो यहाँ देख सकते हैं ओ एम आर शीट भरने में ही फेल हुए गुरुजी, इस हेडिंग के साथ में ये डिटेल है यहाँ पर। अब इसी में बीच में आपको देखने मिलेगी एक जानकारी जो कि है अनुत्तीर्ण अभ्यर्थी के लिए सितंबर में परीक्षा। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं, ये जानकारी जो लोग इससे पहले का वीडियो देख चुके हैं उनको उन्होंने ज़रूर देख ली होगी, तो आप उससे तो ये वो जानकारी फर्स्ट सेमेस्टर के लिए है और उसी का आधार लेकर यहाँ पर सेकंड सेमेस्टर की सेकंड एग्जाम की यहाँ जानकारी बताई जा रही है। तो ये भी आप देख लीजिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी। तो देखिए, यहाँ पर हम ये जानकारी जो दिखाई दे रही है इसमें लिखा गया है कि जो भी प्रथम सेमेस्टर में जो फेल हो जाएंगे जो शिक्षक, उनके लिए पच्चीस से उनतीस सितंबर के बीच में परीक्षाएं करानी होंगी और इसमें उनको सभी को अनिवार्य रूप से उत्तीर्ण होना होगा। तो यहाँ अब आप सोच रहे होंगे यहाँ पर पहले वर्ष में जो अनुत्तीर्ण हो जाएंगे उनके लिए खबर है। तो देखिए, इससे आपको समझना चाहिए कि जो प्रथम सेमेस्टर में जो अनुत्तीर्ण होंगे, चाहे वो लोग हों यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर में जो फेल हो जाते हैं वो लोग हों, वो शिक्षक हों, या फिर जिन्होंने पाँच सौ एक, पाँच सौ दो, पाँच सौ तीन यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा दी ही नहीं थी और इस बार वो देंगे, उन्होंने फॉर्म भरा है, उनकी बात हो, या फिर पाँच सौ चार और पाँच सौ परीक्षाओं की पाँच सौ पाँच की जो परीक्षाएं देना चाहते हैं यानी कि सेकंड सेमेस्टर की, उन सभी के लिए यहाँ पर ये जो डेट्स हैं वो सेम ही होने वाली हैं। ऐसा मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपको याद होगा N I O S chairman ने साफ साफ कहा था कि हम पाँच सौ चार और पाँच सौ पाँच की परीक्षाओं के साथ ही पाँच सौ एक, पाँच सौ दो, पाँच सौ तीन की परीक्षाओं देने का मौका देंगे। और जैसा कि नोटिफिकेशन आया था कि जो लोग फेल हो जाते हैं फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षाओं में पाँच सौ एक, पाँच सौ दो, पाँच सौ तीन में, वो दस दिन उनको अलग से दिए जाएंगे, वो अपना एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं उस पेपर के लिए। लेकिन जो परीक्षाएं होंगी वो एक बार आयोजित होंगी इस के साथ में ही जो सेकंड सेमेस्टर की होनी है, और उसी में सारी परीक्षाएं ली जाएंगी। तो यहाँ चाहे पाँच सौ एक की बात करूँ मैं, पाँच सौ दो, पाँच सौ तीन, पाँच सौ चार और पाँच सौ पाँच, तो सभी परीक्षाएं एक साथ होंगी। चाहे वो पाँच सौ एक, पाँच सौ दो, पाँच सौ तीन की किसी ने एग्जाम नहीं दिए हों पहले सेमेस्टर में, या फिर कोई ऐसे होंगे जो फेल हो जाएंगे पहले सेमेस्टर की परीक्षाओं में, और या फिर जो नए हैं अब जो पाँच सौ चार और पाँच सौ पाँच की परीक्षाएं देंगे। तो मैं यहाँ सभी की बात कर रहा हूँ, पाँच सौ एक से पाँच सौ चार के, माफ कीजिएगा पाँच सौ पाँच के सभी पेपर्स जो देना चाहते हैं और देंगे उनके लिए ये डेट सेम ही होंगी, क्योंकि N I O S इसके लिए पहले ही बता चुका है कि अलग से ऐसा नहीं होगा कि पहले सेमेस्टर के अनुत्तीर्ण छात्रों की परीक्षा अलग डेट पर हो, पाँच सौ चार की अलग डेट पर हो, तो ऐसा नहीं होगा। वो एक ही साथ में ये परीक्षाएं कराएंगे जो खुद N I O S chairman ने कहा था। ये हो सकता है कि आपको जो फेल हो जाएंगे उनको दो पेपर एक साथ देने पड़ जाएं एक दिन पर, पाँच सौ चार के साथ में हो सकता है आपका अगर पाँच सौ एक में फेल हो जाते हैं या आपने नहीं दिया इससे पहले अपीयर ही नहीं किया था, तो आपको दो पेपर देने पड़ सकते हैं। लेकिन ये होगा ज़रूर कि आपकी जो पेपर हैं वो सभी पाँच सौ एक से पाँच सौ पाँच के एक साथ ही होंगे। तो यहाँ ये डेट्स ना केवल अनुत्तीर्ण छात्रों के लिए होंगी, ये तारीखें आप सभी शिक्षकों के लिए यहाँ पर महत्वपूर्ण हैं, पच्चीस से उनतीस सितंबर जो N I O S chairman ने बताई है। तो इसी के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि आपकी डेट्स एक तरह से डिक्लेयर्ड हैं। अब ये कितनी इस पर N I O S टिका रहता है ये बात की बात है, लेकिन अभी आप इसको मानकर चलें क्योंकि पॉसिबिलिटी पूरी है, इससे ज़्यादा लेट क्या N I O S करेगा, ये ऐसा चल रहा है। तो तो यहाँ पर ये मान के चलें आप, तो सेकंड एग्जाम की डेट्स आपकी पाँच सौ एक से लेकर आप पाँच सौ पाँच तक कोई भी पेपर देना चाहते हैं या देंगे तो उसकी डेट पच्चीस से उनतीस तक तारीख उन्नीस से उनतीस सितंबर दो हज़ार अठारह होने की पूरी संभावना है। तो इस न्यूज़ को आप मानकर चलें और तैयार रहें। तो ये इंपॉर्टेंट जानकारी थी, तो इसको ज़रूर आप शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। आगे की और कई इन्फॉर्मेशन हम शेयर करेंगे तो सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के बटन को सभी ज़रूर दबाइए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.